Hello guys, आज हम रिव्यू करने वाले हैं अनलॉक मूवी का। ये Zee5 की ओरिजिनल फिल्म है और दोस्तों इसमें Hina Khan और Kushal Tandon. दोस्तों एक, एक शॉर्ट फिल्म है, मैं आपको बताऊंगा मूवी कैसी है, तो अपने इस एक्साइटिंग रिव्यू को स्टार्ट करें। मेरे इस रिव्यू को प्लीज एंड तक देखना। So let's start. Hello guys, मैं हूं Vineet. Zee5 की अनलॉक रिलीज कर दी गई है दोस्तों। ये एक शॉर्ट मूवी है, अट्ठावन मिनट की मूवी है दोस्तों। अगर मैं इसकी स्टार कास्ट की बात करूं तो इसमें Hina Khan और Kushal Tandon. दोस्तों इसका वन वर्ड रिव्यू करूं तो भाई लोगों, अगर आप अपने अट्ठावन मिनट बचा सकते हो तो बिल्कुल बचा लेना दोस्तों। अगर मैं इसकी कहानी की बात करूं, कहानी एक ऐसी लड़की की है जो अपने प्यार को पाने के लिए एक ऐप का सहारा लेती है और वो एक ऐसी ऐप होती है जिससे वो अपनी विश मांगती है और उस विश को पूरा करने के लिए वो ऐप उसको तीन टास्क देती है। और क्या वो टास्क पूरे हो पाते हैं, क्या वो लड़की अपने प्यार को पा लेती है, ये सब देखने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। दोस्तों मैं अगर इसकी पूरी बात करूं तो यार ये जिस तरह से मैंने इसका ट्रेलर देखा था उस ट्रेलर से तो बिल्कुल ही अलग है। जी हाँ दोस्तों, ट्रेलर में मुझे मूवी काफ़ी सस्पेंस भरी, काफ़ी मिस्ट्री, अच्छा हॉरर देखने को लग रहा था। ऐसा इस मूवी में कुछ भी नहीं है। इस तरह का जो उन्होंने कॉन्सेप्ट रखा है, कॉन्सेप्ट आप नया कह सकते हो, एक हॉन्टेड ऐप का इन्होंने सहारा लिया है। पर दोस्तों जिस तरह से इस मूवी में इन लोगों ने जो एक्टिंग करी है या फिर जिस तरह से, और खासकर दोस्तों जो ट्विस्ट और टर्न है, इतने प्रिडिक्टेबल हैं कि आपको पता ही चल जाएगा कि मूवी में आगे क्या होने वाला है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, जो इसको हॉरर बताया गया है, बिल्कुल भी इसमें मुझे हॉरर नहीं लगा, क्योंकि इसमें कुछ है ही नहीं हॉरर के लिए। और मिस्ट्री मूवी भी इसको बोला जा रहा है। जब दोस्तों मिस्ट्री मूवी अगर ऐसी होती है कि इसमें एक अलग ही ट्विस्ट और टर्न होनी चाहिए, सस्पेंस एक ऐसा होना चाहिए कि देख के आदमी डर जाए या देख के आदमी हिल जाए, वो इस मूवी में बिल्कुल भी नहीं है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, एक्टर्स और जो उसके एक्टर हैं Kushal Tandon और Hina Khan, इनके एक्सप्रेशन आप देख लोगे तो आपको मतलब खुद ही गुस्सा आने लगेगा। और सबसे बड़ी बात दोस्तों कि यार मतलब आपको पता ही नहीं चल रहा कि क्या हो रहा है मूवी में, और वो ऐप कहाँ से आती है, क्यों आती है, उसमें कुछ भी डिस्क्राइब नहीं किया है। अट्ठावन मिनट की मूवी में इन्होंने जो उसमें एक सॉन्ग भी डाल दिया है। मतलब कुल मिला के ये है कि अगर आप इस मूवी को देखने की इच्छा रख रहे हो ट्रेलर के बाद, तो दोस्तों आप बहुत निराश होने वाले हो, क्योंकि जिस तरह की मूवी मैंने मतलब मुझे लग रहा था इस मूवी के बारे में कि यार एक नया कंटेंट होगा, एक नया कॉन्सेप्ट होगा, ये कुछ भी नहीं निकला। मतलब नॉर्मल सी एक मूवी बना दी है, आपको शुरू से लेके एंड तक सब कुछ पता होगा इस मूवी में क्या होने वाला है। और सबसे बड़ी बात तो दोस्तों ये है कि जिस तरह से इस मूवी को आप देखते जाओगे, आप बार-बार टाइम देखोगे ये मूवी कब खत्म होने वाली है। और दोस्तों मुझे तो लगता है कुछ लोग तो इस मूवी को बीच में से ही बंद कर देंगे दोस्तों। तो ओवरऑल बात करूं दोस्तों, तो अगर आप इस मूवी को स्किप भी कर दोगे तो आप अपने अट्ठावन मिनट बचा लोगे, क्योंकि दोस्तों जिस तरह से इसका ट्रेलर आया था, जिस तरह से सस्पेंस दिखा रहे थे, मिस्ट्री दिखा रहे थे, ऐसा कुछ भी नहीं है इस मूवी में। और अगर आप इस मूवी को नहीं भी देखोगे तो कुछ आप बहुत बड़ी चीज़ मिस नहीं कर दोगे दोस्तों। तो दोस्तों मैं इस मूवी को पाँच में से डेढ़ स्टार देना चाहता हूं, और ये मैं किसी को रिकमेंड नहीं करता। अगर मैं बस यही बोलना चाहता हूं दोस्तों कि आप अगर अपने अट्ठावन मिनट जैसे तैसे बचा सकते हो तो आप ये मूवी मत देखना, आपके अट्ठावन मिनट बचे आएंगे दोस्तों। और दोस्तों अगर आपने गलती से मूवी देख ली है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये मूवी कैसी लगी। और दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, जय भारत।